विद्यार्थियों, आज के सत्र में लोक प्रशासन के सिद्धांत के अंतर्गत हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे और वह विषय है केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण। आज के सत्र की चर्चा को हम निम्न शीर्षकों में विभाजित करेंगे। प्रस्तावना, केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण अर्थ, केंद्रीकरण के गुण एवं दोष, विकेंद्रीकरण के गुण एवं दोष, केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण को प्रभावित करने वाले तत्व, केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण संतुलन और अंत में सारांश। केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण परस्पर विरोधी अवधारणाएँ हैं। दोनों ही अवधारणाएँ शासन में उपयोगी हैं, लेकिन शासन सत्ता का किस मात्रा में केंद्रीकरण या विकेंद्रीकरण किया जाए, यह सदैव ही प्रशासन हेतु बहस का विषय रहा है। केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण का मुख्य बिंदु सत्ता है। जब प्रशासन के निम्न तल से उच्च तल की ओर सत्ता का हस्तांतरण होता है तो यह केंद्रीकरण, जबकि उच्च तल से निम्न तल की ओर सत्ता का हस्तांतरण होने पर यह विकेंद्रीकरण कहलाता है। विद्यार्थियों, प्रशासन संगठन के माध्यम से कार्य करता है और यदि हम संगठन पर दृष्टि डालें तो यह पद सोपान के विभिन्न स्तरों से बना हुआ एक ढांचा है अथवा एक संरचना है। संगठन के विभिन्न स्तरों पर सत्ता बिखरी होती है और सत्ता के द्वारा निर्णय लिए जाते हैं। जब निर्णय लेने की सत्ता संगठन के उच्च स्तरों पर होती है तो यह केंद्रीकरण को व्यक्त करती है, जबकि उच्च तलों से निम्न तलों की ओर जब सत्ता नीचे की ओर आ जाती है तो यह विकेंद्रीकरण को व्यक्त करती है। संगठन की दृष्टि से केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण दोनों का ही महत्व है और दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। आइए केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण का अर्थ देखते हैं। केंद्रीकरण तथा विकेंद्रीकरण की अवधारणाएँ मुख्य रूप से संगठन में निर्णय लेने की शक्ति तथा भौतिक सुविधाओं के जमाव अथवा बिखराव से संबंध रखती है। संगठन में निर्णय की सत्ता के कितने केंद्र रखे जाएँ, यह मुद्दा ही केंद्रीकरण तथा विकेंद्रीकरण को निर्धारित करता है। केंद्रीकरण का आशय एक ऐसी व्यवस्था से है जिसमें निर्णय करने का अधिकार प्रशासन अथवा संगठन के उच्च तल पर स्थित सीमित निर्णय केंद्रों में ही होता है तथा अन्य सभी इकाइयाँ केवल केंद्र के आदेशों के अनुसार ही कार्य करती है।
विद्यार्थियों, जब हम केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण के अर्थ पर दृष्टि डालते हैं तो हम पाते हैं कि संगठन में सत्ता एक प्रमुख भूमिका निभाती है और सत्ता यानी कि निर्णय लेने की सत्ता। और जब सत्ता के केंद्र संगठन के उच्च तलों पर केंद्रित दिखाई देते हैं तो वह केंद्रीकरण को व्यक्त करते हैं। इस व्यवस्था में अन्य सभी इकाइयाँ केवल केंद्र के आदेशों के अनुसार ही कार्य करती है, यह तथ्य बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि केंद्रीकरण की व्यवस्था में निर्णय उच्च तलों पर किए जाएँगे और अन्य तलों का कार्य यह होगा कि केंद्रीकरण की व्यवस्था के अंतर्गत उच्च तलों पर लिए गए निर्णयों का केवल पालन करें। एल डी वाइट के अनुसार प्रशासन के निम्न तल से उच्च तल की ओर प्रशासकीय सत्ता के हस्तांतरण की प्रक्रिया को केंद्रीकरण कहते हैं तथा ठीक इसके विपरीत अर्थात उच्च से निम्न तल की ओर व्यवस्था विकेंद्रीकरण कहलाती है। ठीक इसी प्रकार हेनरी फेयोल के अनुसार अधीनस्थों की भूमिका को कम करने के लिए जो भी कदम उठाए जाते हैं वे सभी केंद्रीकरण के अंतर्गत आते हैं। किसी व्यवस्था में निर्णय लेने का अधिकार केंद्र से हटकर क्षेत्रीय संस्थाओं में विभाजित कर दिया जाए और क्षेत्रीय संस्थाएँ अपने विवेक के आधार पर कार्य करने के लिए स्वतंत्र हों, तब ऐसी व्यवस्था को विकेंद्रीकरण की संज्ञा दी जाती है। विद्यार्थियों, यदि केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण को परिभाषाओं की दृष्टि से देखें तो हम पाते हैं कि एल डी वाइट ने यह कहा है कि जो सत्ता का हस्तांतरण उच्च तलों की ओर होता है तो केंद्रीकरण को और निम्न तलों की ओर होता है तो वो विकेंद्रीकरण को व्यक्त करता है। ठीक इसी प्रकार हेनरी फेयोल ने कहा है कि संगठन में जब अधीनस्थ और उच्च अधिकारियों के दृष्टि को ध्यान में रखते हुए अधीनस्थों के अधिकारों को कम करके उन्हें उच्च अधिकारियों की तरफ भेज दिया जाए तो यह प्रक्रिया केंद्रीकरण कहलाती है। इसके विपरीत जब क्षेत्रीय इकाइयों को निर्णय लेने की स्वायत्तता प्रदान कर दी जाती है तो वो विकेंद्रीकरण के रूप में व्यक्त होती है। सारांश में हम कह सकते हैं कि निर्णय लेने की सत्ता का केंद्र में उच्च स्तरों पर होना या निम्न स्तरों पर होना, यही तथ्य निर्धारित करता है कि संगठन में केंद्रीकरण को महत्व प्राप्त है या विकेंद्रीकरण को। विकेंद्रीकरण एवं प्रत्यायोजन में अंतर। सामान्यतया विकेंद्रीकरण एवं प्रत्यायोजन को एक दूसरे का समानार्थक माना जाता है, लेकिन दोनों अवधारणाओं में मूलभूत अंतर है। विकेंद्रीकरण एवं प्रत्यायोजन के बीच मौलिक अंतर यह है कि विकेंद्रीकरण के अंतर्गत स्थानीय निकाय उनको प्रदान की गई शक्तियों के संबंध में स्वायत्त होते हैं तथा उन शक्तियों के प्रयोग के संबंध में उत्तरदायित्व भी उन्हीं का होता है, जबकि प्रत्यायोजन में स्थानीय निकाय न तो सौंपी गई शक्तियों के संबंध में स्वायत्त होते हैं और न ही उन्हें इसके लिए उत्तरदायी ठहराया जा सकता है। विद्यार्थियों, संगठन के संदर्भ में विकेंद्रीकरण और प्रत्यायोजन एक समान अर्थ जैसे प्रतीत होते हैं, लेकिन यदि हम ध्यान से देखें तो इन दोनों के बीच में अंतर होता है। जहाँ विकेंद्रीकरण के अंतर्गत निर्णय लेने का अधिकार निम्न तलों को सौंपा जाता है और उसके लिए उत्तरदायित्व तो भी उन्हीं का होता है, उसके विपरीत प्रत्यायोजन में हम देखते हैं कि निर्णय लेने का अधिकार तो उच्च तलों पर ही बना रहता है, केवल निम्न तलों को उच्च अधिकारियों के आदेशों की पालना करनी होती है, निर्णय देने का अधिकार उनके हाथों में नहीं होता है। तो इस तरह से यदि निर्णय लेने का अधिकार और कार्यान्वित करने का अधिकार दोनों निम्न तलों पर है तब तो वो विकेंद्रीकरण है, जबकि केवल निर्णय लेने का अधिकार उच्च तलों पर है और केवल कार्यान्वित करने का अधिकार निम्न तलों पर है तो इसे हम प्रत्योजन, प्रत्यायोजन के रूप में मानते हैं। वास्तव में वे मुख्य कार्यालय के नाम पर इन शक्तियों का उपयोग करते हैं। इसके अतिरिक्त विकेंद्रीकरण एक विस्तृत अवधारणा है जिसमें संपूर्ण संस्था या निकाय को सत्ता दी जाती है, जबकि प्रत्यायोजन की अवधारणा अधिकांशतः व्यक्ति से व्यक्ति को प्रदत्त अधिकारों तक सीमित है। वास्तव में प्रत्यायोजन का लक्ष्य संगठन में कार्यकुशलता लाना, अधीनस्थों को योग्य बनाना और उच्च अधिकारी के कार्यभार को कम करना होता है, जबकि विकेंद्रीकरण का लक्ष्य संगठन में लोकतांत्रिक मूल्यों को प्रसारित करते हुए अधीनस्थ इकाइयों को स्वतंत्रता देना होता है। विद्यार्थियों, विकेंद्रीकरण और प्रत्यायोजन को यदि उद्देश्यों की दृष्टि से देखें तो हम पाते हैं कि प्रत्यायोजन का अर्थ प्रशासकीय है, अर्थात संगठन के कार्य कुशलता लाने के लिए या संगठन में कार्यभार का ठीक प्रकार से वितरण करने के लिए अथवा उच्च अधिकारियों के कार्यभार को कम करने की दृष्टि से प्रत्यायोजन की आवश्यकता होती है। वहीं संगठन में विकेंद्रीकरण का अर्थ होता है लोकतांत्रिक विचारों को बढ़ावा देना, जिसके अंतर्गत संगठन में सभी को समान अधिकारों की प्राप्ति होती है। तो इसलिए प्रत्यायोजन का अर्थ प्रशासकीय कुशलता है, जबकि विकेंद्रीकरण का अर्थ लोकतांत्रिक मूल्यों को बढ़ावा देते हुए अधीनस्थ इकाइयों को स्वतंत्रता प्रदान करना होता है। केंद्रीकरण के गुण। केंद्रीकरण एक परंपरागत अवधारणा है जिसके निम्न गुण माने जाते हैं। प्रथम, पर्याप्त नियंत्रण। केंद्रीकरण की व्यवस्था में केंद्रीय सत्ता का संगठन के विभिन्न भागों पर पर्याप्त एवं प्रभावशाली नियंत्रण रहता है, जिससे स्थानीय कर्मचारी मनमानी नहीं कर सकते तथा संगठनात्मक प्रभावशीलता बढ़ जाती है। विद्यार्थियों, संगठन में केंद्रीकरण की व्यवस्था को अपनाने के कुछ निश्चित लाभ मिलते हैं, जिसमें से पहला है पर्याप्त नियंत्रण। जब सत्ता संगठन के उच्च अधिकारियों के हाथ में होती है तो उस सत्ता का उपयोग करते हुए वे अधीनस्थ अधिकारियों पर पर्याप्त नियंत्रण रखते हैं। इस कारण संगठन में अनुशासनहीनता या कम कार्य कुशलता या कार्य में रुचि न लेना जैसे नकारात्मक तत्व नहीं आ पाते।
दूसरा, समन्वय। केंद्रीकृत व्यवस्था में समस्त शक्तियाँ पद सोपान क्रम में उच्च तलों पर केंद्रित होती है तथा सभी विभाग आपस में घनिष्ठ रूप से संबद्ध हो जाते हैं, जिससे समन्वय सरल हो जाता है। विद्यार्थियों, केंद्रीकृत व्यवस्था में जब निर्णय लेने की सत्ता संगठन के उच्च तलों पर चली जाती है तो उसके अधीनस्थ काम करने वाली सभी इकाइयाँ एक दूसरे से संबद्ध हो जाती है। वो उच्च तल के माध्यम से एक दूसरे के संपर्क में रहती है और यह समन्वय की दृष्टि से बहुत लाभदायक सिद्ध होता है। इसी प्रकार राष्ट्रीय हितों की रक्षा, राष्ट्रीय महत्व के विभिन्न विषयों जैसे वित्त, नियोजन, रक्षा, करारोपण एवं कर एकत्रण, वैदेशिक समन्वय इत्यादि के संबंध में उचित निर्णय केंद्रीकृत व्यवस्था ही ठीक प्रकार से ले सकती है। इसके अतिरिक्त आतंकवाद, जनसंख्या नियंत्रण, सांप्रदायिकता जैसे मुद्दों पर केंद्रीकरण के द्वारा ही सही निर्णय संभव है। विद्यार्थियों, यदि राष्ट्रीय हित के कुछ विषयों की बात करें, जैसे वित्तीय व्यवस्था या राष्ट्रीय स्तर पर नियोजन की व्यवस्था या करों को एकत्रित करना या वैदेशिक संबंध, तो इन संबंध में आप विकेंद्रीकरण के माध्यम से अधिक लाभ प्राप्त नहीं कर सकते। यहाँ पर हमें केंद्रीकरण के द्वारा एक मत निर्णय लेने की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार कुछ राष्ट्रीय समस्याएँ जैसे आतंकवाद है या जनसंख्या नियंत्रण है या सांप्रदायिकता से मुकाबला करना है, तो यहाँ पर भी तुरंत निर्णय लेने के लिए केंद्र स्तर पर निर्णायक निर्णय लिए जाते हैं। मितव्ययता, केंद्रीकरण से संगठन में कार्मिकों एवं संसाधनों का पूर्ण सदुपयोग निश्चित किया जा सकता है। पुनरावृत्ति तथा अतिराव की समस्या से मुक्ति मिलने के कारण भी संगठन में मितव्ययता आती है। इसी प्रकार एकरूपता की स्थापना, केंद्रीकरण में संगठनात्मक एवं प्रशासनिक एकरूपता स्थापित हो जाती है और सभी इकाइयाँ एक नेतृत्व के अधीन एक जैसा व्यवहार व कार्य संचालन करती है, जिससे नागरिकों को एक रूप सेवाओं एवं नीतियों का लाभ मिल जाता है। विद्यार्थियों, केंद्रीकरण की व्यवस्था के अंतर्गत किसी कार्य या किसी कार्यक्रम को लेकर एक जैसी नीति बनाई जाती है और संसाधनों का सर्वश्रेष्ठ उपयोग नियोजन के माध्यम से सुनिश्चित किया जाता है। इसलिए पूर्ण दृष्टि से देखें तो केंद्रीकरण के कारण संगठन में मितव्यय आ जाती है। ठीक इसी प्रकार जब किसी नियोजन या किसी योजना या किसी अलग-अलग क्षेत्रों के बारे में केंद्र स्तर पर नीति बनाई जाती है तो वह नीति सभी के लिए एक रूप होती है। इसके विपरीत यदि अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग नीतियां बनेगी तो उनमें एक रूपता नहीं आ पाएगी और जब एक रूपता संगठन में आ जाती है तो उसका लाभ जनता को निश्चित रूप से होता है।
लेकिन केंद्रीकरण व्यवस्था के कुछ दोष भी हैं। केंद्रीकरण के दोष, केंद्रीकरण व्यवस्था में निम्न दोष पाए जाते हैं। प्रथम, अलोकतांत्रिक। लोकतंत्र हेतु आवश्यक है कि प्रशासन में जनता का भी पूर्ण योगदान एवं नियंत्रण हो, परंतु केंद्रीकरण में इसका अभाव पाया जाता है। शासन व प्रशासन में आम जन की भागीदारी न होने पर क्रियान्वयन प्रक्रिया को विफलताओं का सामना करना पड़ता है। विद्यार्थियों, केंद्रीकरण व्यवस्था का सबसे बड़ा दोष यह है कि यह अलोकतांत्रिक है, जबकि लोकतंत्र की मूल भावना यह है कि सभी को साथ लेकर, यानी जनता के प्रत्येक स्तर पर निर्णय प्रक्रिया में भागीदारी बनाकर फिर निर्णय लिए जाएँ, जबकि केंद्रीकरण की व्यवस्था ऐसा नहीं करती। इसका प्रत्यक्ष नुकसान या हानि यह होती है कि केंद्रीय स्तर पर बड़ी-बड़ी योजनाएँ तो बना दी जाती है, लेकिन जब उनका क्रियान्वयन जनता के बीच में जाके किया जाता है तो वो क्रियान्वयन के स्तर पर योजनाएँ पूर्ण रूप से असफल सिद्ध हो जाती है। कठोर व अलोकप्रिय। केंद्रीकरण में जड़ता व कठोरता पाई जाती है। स्थानीय अधिकारी केंद्रीय आदेशों में स्थानीय परिस्थितियों के अनुसार परिवर्तन नहीं कर सकते। अधीनस्थ ऐसे कठोर प्रशासन के आदेशों का पालन आधे मन से करते हैं। साथ ही ऐसे प्रशासन में जन सहभागिता एवं जन सहयोग न होने के कारण प्रशासन अलोकप्रिय बन जाता है। विद्यार्थियों, केंद्रीकरण का दूसरा जो सबसे बड़ा दोष है वो यह है कि यह जड़ता और कठोरता का समर्थन करता है। अर्थात निर्णय केंद्रीय स्तर पर एक बार ले लिए जाते हैं और फिर ये अधीनस्थों की ज़िम्मेदारी बन जाती है कि जिस प्रकार से आदेश दिए गए हैं उसी प्रकार से उन आदेशों को लागू किया जाए। यहाँ पर यह ध्यान भी नहीं दिया जाता कि स्थानीय आवश्यकताएँ क्या कहती है या स्थानीय परिस्थितियों के अनुसार उन आदेशों में क्या परिवर्तन किया जा सकता है। अधीनस्थ अधिकारी इन बातों को जानते हुए भी ऐसा परिवर्तन नहीं कर पाते, क्योंकि निर्णय लेने की शक्ति उच्च स्तरों पर होती है और इस कारण ऐसे कार्यक्रमों को जन सहयोग और जन सहभागिता का लाभ नहीं मिल पाता। कार्य में देरी। केंद्रीकृत व्यवस्था में अधीनस्थ इकाइयाँ प्रत्येक निर्णय हेतु केंद्रीय कार्यालयों पर निर्भर होती है। इससे केंद्र के पास निर्णय हेतु अनेक मामले लंबित हो जाते हैं। कार्यों की अधिकता के कारण न तो निर्णय शीघ्र हो पाते हैं और न ऐसे निर्णय गुणवत्तापूर्ण होते हैं। अधीनस्थ कार्यालय भी उच्च सत्ता द्वारा निर्णय के इंतजार में बहुत समय नष्ट कर देते हैं। विद्यार्थियों, केंद्रीकरण के कारण संगठन या प्रशासन में कार्य में देरी हो जाती है, क्योंकि प्रत्येक निर्णय के लिए अधीनस्थ इकाइयों को केंद्रीय इकाइयों के सामने देखना पड़ता है। दूसरी तरफ केंद्रीय इकाइयों के पास कार्य का बहुत अधिक बोझ होने के कारण कार्य की प्रक्रिया में भी देरी हो जाती है और इसका नुकसान जो होता है वो क्षेत्रीय इकाइयों पर कार्यों की अकार्यकुशलता के रूप में सामने आता है।
त्रुटिपूर्ण निर्णय। केंद्रीकृत व्यवस्था में केंद्रीय अधिकारी स्थानीय परिस्थितियों, समस्याओं तथा आवश्यकताओं से अपरिचित होते हैं, अतः वे स्थानीय आवश्यकताओं के अनुरूप निर्णय नहीं ले पाते। अपनी समझ से वे जो निर्णय लेते हैं वे त्रुटिपूर्ण होते हैं। छात्रों, केंद्रीकृत व्यवस्था में उच्च स्तर पर जो निर्णय लिए जाते हैं वो स्थानीय परिस्थितियों को ध्यान में रखकर नहीं लिए जाते, इसलिए ऐसे लिए गए अधिकतर निर्णय त्रुटिपूर्ण होते हैं और जब क्षेत्र में जाकर उन निर्णयों को लागू किया जाता है तो उनकी त्रुटियाँ सामने आती है। पंचम, अकुशलता। केंद्रीकृत व्यवस्था में स्थानीय कर्मचारी केंद्र के आदेशों का अक्षरशः पालन करते हैं, जिससे उन्हें अपने विवेक एवं कौशल का प्रयोग करने का अवसर नहीं मिलता। इसके अतिरिक्त प्रशासन में नई पहल करने की प्रेरणा समाप्त हो जाती है, जिससे उनमें अकुशलता आती है। विद्यार्थियों, केंद्रीकरण के संस्थागत स्तर पर भी कुछ प्रभाव पड़ते हैं। प्रथम नकारात्मक प्रभाव यह होता है कि संगठन के कर्मचारी एक यंत्र के पुर्जे के समान हो जाते हैं, जो उच्च स्तरों से आदेश प्राप्त करते हैं और उन्हें अक्षरशः वैसे का वैसा लागू कर देते हैं। उनमें किसी भी नई पहल के लिए किसी भी प्रकार की अभिप्रेरणा शेष नहीं रहती है। इस कारण पूरा संगठन जड़वत, यंत्रवत बन के रह जाता है। विकेंद्रीकरण का जैसा हमने देखा, विकेंद्रीकरण व्यवस्था के कुछ गुण देखते हैं। विकेंद्रीकरण व्यवस्था के निम्न गुण हैं। प्रथम, वास्तविक एवं व्यापक लोकतंत्र। व्यापक जनसंपर्क एवं जनता के सक्रिय सहयोग से ही लोकतंत्र वास्तविक एवं व्यापक बनता है। विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया न केवल संगठन में आंतरिक स्तर पर लोकतांत्रिक मूल्यों का प्रसार करती है, बल्कि जनता व शासन में लोकतंत्र का विकास करती है। ऐसी व्यवस्था में जनता व कर्मचारी दोनों रुचि लेकर कार्य करते हैं। विद्यार्थियों, विकेंद्रीकरण की व्यवस्था लोकतांत्रिक मूल्यों का सम्मान करती है और उनका पोषण करती है। जैसा कि हमने विकेंद्रीकरण के अर्थ में देखा था कि ऐसी व्यवस्था में निर्णय संगठन के उच्च स्तरों पर नहीं, बल्कि संगठन के निम्नतल स्तरों पर जो कि जनता के संपर्क में होते हैं, वहाँ लिए जाते हैं। और ऐसे निर्णयों में जनता भी जब जनसहभागी बनती है तो यह व्यवस्था लोकतंत्र को प्रत्यक्ष रूप से मजबूत बनाती है। द्वितीय, स्थानीय समस्याओं का शीघ्र समाधान। स्थानीय समस्याओं को उनके वास्तविक रूप में भली भांति समझने, उनका मूल्यांकन करने एवं प्रभावी समाधान हेतु निर्णय लेने की दृष्टि से विकेंद्रीकरण आवश्यक होता है। विकेंद्रीकरण में चूँकि क्षेत्रीय या स्थानीय इकाइयाँ अपने निर्धारित अधिकार क्षेत्र में निर्णय और कार्रवाई करने को स्वतंत्र होती है, अतः कार्य में विलंब नहीं होता।
छात्रों, विकेंद्रीकरण की व्यवस्था का सबसे बड़ा लाभ यह है कि इसमें स्थानीय इकाइयों को न केवल शक्तियाँ प्रदान कर दी जाती है, बल्कि उन्हें अपने क्षेत्राधीन रहते हुए महत्वपूर्ण निर्णय लेने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। तो जब विकेंद्रित इकाइयाँ अपने क्षेत्र के अंतर्गत स्वयं निर्णय ले सकती है तो कार्य में किसी प्रकार का विलंब नहीं होता और समस्याओं का भी शीघ्र समाधान हो पाता है। तृतीय, प्रशासन में लोचशीलता। विकेंद्रीकरण में प्रशासनिक लोचशीलता एवं गतिशीलता दोनों में वृद्धि होती है। स्थानीय समस्याओं का स्थानीय संसाधनों तथा सामाजिक आर्थिक परिवेश के अनुसार समाधान तभी संभव है जबकि निर्णय की सत्ता स्थानीय स्तर पर ही उपलब्ध हो। विकेंद्रीकरण के अंतर्गत प्रशासन परिस्थितियों में परिवर्तन के अनुरूप अपने कार्य के तरीकों में संशोधन कर सकता है, जो कि प्रशासन में लोचशीलता का परिणाम है। विद्यार्थियों, लोचशीलता विकेंद्रीकृत प्रशासन का सबसे बड़ा गुण है। इसके अंतर्गत यद्यपि कार्यक्रम बनाए जाते हैं, नीतियाँ बनाई जाती है, लेकिन इस बात का ध्यान रखा जाता है कि स्थानीय परिस्थितियाँ और स्थानीय आवश्यकताएँ किस प्रकार के परिवर्तन की मांग करती है। स्थानीय कारकों को ध्यान में रखते हुए किसी भी कार्यक्रम में तदनुरूप परिवर्तन किए जाते हैं और उसका लाभ यह होता है कि क्रियान्वयन के स्तर पर ऐसे कार्यक्रम शत प्रतिशत सफलता प्राप्त करते हैं। नवाचारों को प्रोत्साहन। जड़ता को तोड़कर नवीन विचारों को तभी अपनाया जा सकता है जबकि ऐसा करने की स्वायत्तता प्राप्त हो। विकेंद्रीकरण के अंतर्गत जब स्थानीय इकाइयों को स्थानीय समस्याओं के समाधान स्वयं ढूँढने का अवसर मिलता है तो वे सृजनात्मक विचारों से नई पहल करने का साहस जुटा पाते हैं। विद्यार्थियों, विकेंद्रीकरण के अंतर्गत स्थानीय इकाइयों को, स्थानीय कार्यकर्ताओं को किसी भी समस्या के बारे में सृजनात्मक विचार प्रस्तुत करके उन्हें लागू करने की स्वायत्तता प्राप्त होती है। और जब ऐसी स्वायत्तता प्राप्त हो जाती है तो संगठन में या प्रशासन के निचले स्तरों पर बहुत ही सकारात्मक विचार प्राप्त होते हैं और समस्याओं का नई पहल के साथ नए तरीके से समाधान करना संभव हो जाता है और यह विकेंद्रीकृत व्यवस्था के अंतर्गत ही संभव हो पाता है। पंचम, उच्च अधिकारियों के कार्यभार में कमी। विकेंद्रीकरण की व्यवस्था में उच्च अधिकारी छोटे व कम महत्व के कार्यों में न उलझकर अपना सारा ध्यान अधिक महत्वपूर्ण मामलों जैसे नीति निर्माण इत्यादि पर लगा सकते हैं। इससे संगठन की उत्पादकता बढ़ता, बढ़ती है। विद्यार्थियों, जब संगठन में निर्णय लेने की प्रक्रिया केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण दोनों के माध्यम से पूरे संगठन में फैल जाती है तो इसका सबसे बड़ा लाभ यह होता है कि संगठन या प्रशासन के महत्वपूर्ण निर्णयों पर उच्च स्तर के अधिकारियों द्वारा ध्यान केंद्रित किया जा सकता है और कुछ कम महत्वपूर्ण मामलों पर या केवल क्रियान्वयन के मामलों पर नीचे के स्तरों पर भी निर्भर रहा जा सकता है। इससे संगठन में एक ही स्थान पर कार्यों का बोझ केंद्रित नहीं हो पाता और उच्च अधिकारी महत्वपूर्ण विषयों पर अपना ध्यान लगा सकते हैं।
षष्ठम, नीति एवं क्रियान्वयन में समन्वय। विकेंद्रीकरण के अंतर्गत नीतियाँ एवं योजनाएँ स्थानीय स्तर पर ही बनती है और उनका क्रियान्वयन भी स्थानीय स्तर पर ही होता है। ऐसी स्थिति में योजनाओं के निर्माण व क्रियान्वयन में एक रूपता होने से उनकी सफलता सुनिश्चित हो जाती है। विद्यार्थियों, विकेंद्रीकरण की व्यवस्था में कार्यक्रमों और नीतियों को जहाँ लागू किया जाएगा, उन्हीं स्तरों पर उन कार्यक्रमों का और नीतियों का निर्माण होता है। और हम समझ सकते हैं कि जब स्थानीय स्तर पर ही कोई नीति या कार्यक्रम बनती है तो वह उन सभी कारकों को ध्यान में रखते हुए बनाई जाती है और जब उसको क्रियान्वित किया जाता है तो ऐसी नीति सफल हुई होती है, इसमें कोई संदेह नहीं हो पाता। विकेंद्रीकरण के दोष। विकेंद्रीकरण की अवधारणा लोकतंत्र के अनुरूप एवं कुशलता में वृद्धि कारक होने के उपरांत भी इसमें निम्न दोष हैं। प्रथम, एक रूपता का अभाव। विकेंद्रीकरण के कारण सभी इकाइयाँ अपने कार्यकरण में स्वतंत्र हो जाती हैं एवं प्रत्येक इकाई अपने ढंग से कानून, नीति, कार्यक्रम इत्यादि लागू करती है। इससे प्रशासकीय एकरूपता स्थापित नहीं हो पाती और कई प्रकार की कानूनी एवं तकनीकी जटिलताएँ उत्पन्न हो जाती है। कई बार इससे अतिराव एवं पुनरावृत्ति की समस्याएँ सामने आती है। विद्यार्थियों, विकेंद्रीकरण की व्यवस्था भी दोषों से रहित नहीं है। जैसा प्रथम रूप में हम देखते हैं कि जब विकेंद्रीकृत व्यवस्था को अपनाया जाता है तो संगठन के कार्य में या प्रशासन की नीतियों में एक रूपता नहीं आ पाती। उदाहरण के लिए यदि हम भारत के संदर्भ में देखें तो भारत में पंचायती राज व्यवस्था को यद्यपि केंद्रीय स्तर पर पारित कर दिया गया, लेकिन राज्य सूची में होने के कारण प्रत्येक राज्य ने इस विषय में अलग-अलग कदम उठाए और उसी लिए हम पाते हैं कि पंचायती राज व्यवस्था को लेकर भारत के विभिन्न राज्यों में एक रूपता नहीं है। यही स्थिति किसी संगठन में विकेंद्रीकरण को अपनाने से उत्पन्न हो पाती है और इसके कारण समन्वय और अन्य कई जटिलताएँ उत्पन्न हो जाती है। द्वितीय, पूर्ण विकेंद्रीकरण व्यवहारिक नहीं। किसी भी शासन व्यवस्था हेतु पूर्ण विकेंद्रीकरण करना व्यवहारिक सिद्ध नहीं होता। रक्षा बजट, गुप्तचर सेवाएँ, वैदेशिक संबंधों जैसे राष्ट्रीय महत्व के गंभीर विषयों पर विकेंद्रीकरण को अपनाना आत्मघाती सिद्ध हो सकता है। एक सीमा से अधिक विकेंद्रीकरण करने पर अनेक प्रकार की दुविधाएँ उत्पन्न हो जाती है। विद्यार्थियों, राष्ट्रीय स्तर पर बहुत से ऐसे मसले होते हैं जैसे कि रक्षा बजट को तय करना, गुप्तचर सेवाओं का संचालन करना, वैदेशिक संबंधों को नियमित करना, ये ऐसे कार्य हैं जिस पर कि आप केंद्रीकरण स्तर पर ही निर्णय ले सकते हैं। यदि इन क्षेत्रों में हम विकेंद्रीकरण को लागू करें तो ये व्यवस्थाएँ बहुत ही जटिल हो जाएगी और अव्यवहारिक बन जाएगी। तो इसलिए कुछ मामलों में राष्ट्रीय हित की दृष्टि से हम विकेंद्रीकरण को नहीं अपना सकते।
तीसरा, नियंत्रण एवं समन्वय में बाधा। विकेंद्रीकरण के कारण संगठन में इतने अधिक निर्णय स्तर या केंद्र निर्मित हो जाते हैं कि इससे संगठन की विभिन्न प्रशासनिक क्रियाओं के मध्य समन्वय जटिल हो जाता है। इसके कारण संगठन में संचार के स्तर भी बढ़ जाते हैं और स्वायत्तता कई बार अराजकता में बदल जाती है। नियंत्रण व समन्वय में बाधा संगठन की प्रभावशीलता को प्रभावित करती है। विद्यार्थियों, विकेंद्रीकरण को जब एक सीमा से अधिक अपना लिया जाए तो ऐसी स्थिति बन जाती है कि पूरे संगठन में एक ही मसले पर निर्णय लेने के बहुत सारे केंद्र बन जाते हैं और उनके बीच में टकराव होना स्वाभाविक होता है। तो इसलिए संचार के स्तरों से बढ़ जाने के कारण नियंत्रण और समन्वय में बाधा उत्पन्न हो जाती है और इसका नकारात्मक प्रभाव संगठन की कार्यकुशलता पर पड़ता है। चतुर्थ, स्थानीय दुष्प्रभाव। इस व्यवस्था में क्षेत्रीय इकाइयों की भावना अदूरदर्शी तथा संकुचित हो जाती है, क्योंकि राष्ट्रीय हित की अपेक्षा स्थानीय हित प्राथमिकता प्राप्त करने लगते हैं। स्थानीय स्तर पर निर्णय केंद्र होने से उन पर स्थानीय राजनीति, ऐतिहासिक संदर्भ, स्थानीय दबाव समूह इत्यादि का दबाव कार्य करने लगता है और पक्षपात, जाति, वर्ग भेद, संघर्ष जैसे नकारात्मक तत्व सामने आते हैं। विद्यार्थियों, जब विकेंद्रीकृत व्यवस्था के अंतर्गत निर्णय लेने की सत्ता स्थानीय स्तर पर सौंप दी जाती है तो स्थानीय स्तर पर कार्य करने वाले विभिन्न नकारात्मक तत्व जैसे दबाव समूह या जाति, वर्ग भेद इत्यादि के कारण जो नकारात्मक तत्व होते हैं वो इन निर्णय केंद्रों को प्रभावित करने लगते हैं और इससे हो सकता है कई बार निर्णय प्रक्रिया उतनी अच्छी न हो जितनी कि केंद्रीकरण व्यवस्था के अंतर्गत हो सकती है। अपव्यय। विकेंद्रीकरण के कारण प्रशासनिक संगठनों का प्रसार तथा कार्मिकों की संख्या में वृद्धि होती है। इनके वेतन भत्ते आदि के रूप में खर्च भी बढ़ जाता है। ऐसी व्यवस्था में नियंत्रण संबंधी प्रावधान शिथिल होने से अपव्यय की मात्रा बढ़ जाती है। विद्यार्थियों, विकेंद्रीकरण के अंतर्गत व्यवस्था को चलाने के लिए बहुत अधिक कार्मिकों की आवश्यकता होती है। निश्चित रूप से अधिक कार्मिक होने के कारण उनकी जो वेतन और अन्य खर्चे वो भी बढ़ जाते हैं, इसलिए विकेंद्रीकरण की व्यवस्था को अपव्ययकारी भी माना जाता है। आइए केंद्रीकरण व विकेंद्रीकरण को प्रभावित करने वाले तत्व देखें। जेम्स डब्ल्यू फेसलर ने केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण को अपनाने के क्रम में चार तत्वों का वर्णन किया है। प्रथम, कार्यात्मक तत्व। यदि कार्य एक समान प्रकृति के हों तो केंद्रीकरण, जबकि बहुआयामी तथा तकनीकी विभिन्नता वाले कार्यों हेतु विकेंद्रीकरण उपयोगी है। विद्यार्थियों, जेम्स डब्ल्यू फेसलर ने कुछ तत्व बताए जिनके आधार पर कोई व्यक्ति किसी संगठन में केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण को अपनाने के संबंध में निर्णय कर सकता है। जैसे प्रथम तत्व उन्होंने कार्यात्मक तत्व के रूप में लिया। यदि कार्य एक रूपता वाला, एक समान है तो केंद्रीकरण को अपनाइए। यदि कार्य विभिन्नता वाला है, अलग-अलग बहुआयामी वाला है, तो उसके लिए आप विकेंद्रीकरण को अपना सकते हैं।
द्वितीय, प्रशासनिक तत्व, किसी नए संगठन में, अकुशल कार्मिकों वाले संगठन में या अस्थिर नीतियों वाले संगठन हेतु केंद्रीकरण, जबकि पुराने संगठन में कुशल कार्मिकों और स्थायी नीतियों वाले संगठन हेतु विकेंद्रीकरण उपयुक्त होता है। ठीक इसी प्रकार उत्तरदायित्व के तत्व, उत्तरदायित्व के कारण उच्च स्तरीय प्रशासक केंद्रीकरण को अपनाते हैं तथा अपने कार्यों को अधीनस्थों को नहीं सौंपना चाहते। विद्यार्थियों, यदि आपका संगठन पुराना हो चुका है, उसमें स्थायी रूप से नीतियाँ हो गई है, कर्मचारी कुशल है, तो आप विकेंद्रीकरण को अपना सकते हैं। लेकिन इसके विपरीत स्थितियाँ हैं तो वहाँ पर केंद्रीकरण को अपनाने की सलाह दी जाती है। इसी प्रकार उत्तरदायित्व यह तय करता है कि संगठन को केंद्रीकरण अपनाना चाहिए या विकेंद्रीकरण को अपनाना चाहिए। यदि उत्तरदायित्व की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है तो फिर ऐसे संगठन में केंद्रीकरण को अपनाया जाता है। चतुर्थ, बाह्य तत्व, संगठन का पर्यावरण, सामाजिक, आर्थिक व भौगोलिक दशाएँ केंद्रीकरण या विकेंद्रीकरण का चयन करती है। जनमत का झुकाव विकेंद्रीकरण की तरफ़ होता है, लोकतांत्रिक मूल्य विकेंद्रीकरण का समर्थन करते हैं, जबकि आर्थिक नियोजन, राष्ट्रीय एकता, राष्ट्र पर आने वाले संकट और मितव्ययता की आवश्यकता केंद्रीकरण अपनाने को विवश करते हैं। विद्यार्थियों, यहाँ बाहरी तत्वों के रूप में हम जनमत को शामिल कर सकते हैं, हम संगठन के बाहरी पर्यावरण को ले सकते हैं, हम सामाजिक, आर्थिक और भौगोलिक दशाओं को इस रूप में ले सकते हैं कि हम केंद्रीकरण को अपनाएँ या विकेंद्रीकरण को अपनाएँ। जनमत सदैव विकेंद्रीकरण का समर्थन करेगा, लेकिन राष्ट्र की आर्थिक नियोजन की आवश्यकताएँ, राष्ट्रीय एकता की आवश्यकताएँ और राष्ट्र पर आने वाले संकटों को ध्यान में रखते हुए उनका मुकाबला करने की आवश्यकताएँ हमेशा केंद्रीकरण का समर्थन करेगी। इसलिए केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण इन दोनों को किस मात्रा में अपनाया जाए, इन तत्वों के आधार पर हम तय कर सकते हैं। केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण संतुलन। केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण इन दोनों ही व्यवस्थाओं के अपने अपने गुण दोष हैं। दोनों में से किसी एक ही व्यवस्था को संगठन में अपनाना हानिकारक हो सकता है। प्रशासन के लिए यही एक आदर्श स्थिति है कि केंद्रीकरण तथा विकेंद्रीकरण को समन्वित रूप से अपनाया जाए तथा इसका निर्धारण कार्यों की प्रकृति, संगठन की परिस्थितियों एवं आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर किया जाए, तभी इन दोनों अवधारणाओं का सर्वाधिक लाभ संगठन एवं प्रशासन को प्राप्त हो सकता है। विद्यार्थियों, केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण दोनों के गुण और दोषों को देखने के बाद हम ये कह सकते हैं कि संगठन में इन दोनों तत्वों का संतुलन होना चाहिए, सभी प्रभावक तत्वों पर ध्यान दिया जाना चाहिए और एक ऐसी स्थिति प्राप्त करनी चाहिए कि इन दोनों अवधारणाओं का संपूर्ण लाभ संगठन को प्राप्त हो सके।
अंत में सारांश रूप में हम कह सकते हैं, वास्तव में केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण सत्ता के दो छोर हैं, इसलिए ये सापेक्षिक शब्द हैं। संगठन में निर्णय लेने की सत्ता का केंद्र ही केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण की मात्रा को तय करता है। संगठन एवं प्रशासन के सुचारू संचालन हेतु दोनों ही अवधारणाओं को उपयुक्त मात्रा में अपनाना उचित एवं लाभदायक रहता है। एक आदर्श प्रशासन केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण को सही अनुपात में अपनाकर अपनी प्रभावशीलता को उच्चतम स्तर तक ले जा सकता है। विद्यार्थियों, हम सारांश रूप में कह सकते हैं, संगठन के सुचारू संचालन के लिए न केवल केंद्रीकरण बल्कि विकेंद्रीकरण भी उतना ही लाभदायक है, परंतु एक अच्छा प्रशासक इन दोनों अवधारणाओं का उपयोग इस संतुलित अवस्था में करता है कि वो अपने संगठन की कार्यकुशलता को उच्चतम स्तर तक ले पाता है। विद्यार्थियों, आज के सत्र में केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण के संबंध में जो चर्चा हमने की है वो आपके ज्ञान के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होगी। धन्यवाद।